Welcome to Beat the Street. आज हम बात करने वाले हैं एसबीआई के रिजल्ट्स के बारे में। SBI Q4 results में हम लोग उसका करेंगे एसबीआई का पूरा FUNDAMENTAL ANALYSIS और जानेंगे उनकी फाइनेंशियल हेल्थ को, समझेंगे एसबीआई के बिजनेस को, कंपनी क्या करती है और कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है और क्या चलने वाला है, आगे आने वाले टाइम में क्या देखने को मिल सकता है और क्या सारी चीज़ें हो सकती है। ये सारी चीज़ों पे बात करेंगे इस वीडियो के अंदर और आपको बताएंगे इसमें आपको क्या करना चाहिए, बाय करें, सेल करें या होल्ड करें। ये सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर दे देंगे। चलिए सबसे पहले मैं एक इंपॉर्टेंट अपडेट देना चाहूँगा जो हम लोग ने कल डाला था, जबकि जो कि तारीख है 20 मई को। हम लोग ने क्या बताया था, ये हमारा ट्विटर चैनल है, ठीक है, सॉरी ट्विटर अकाउंट है, ट्विटर का हैंडल है, जहाँ पे आप फॉलो कर सकते हैं इस हैंडल पे जाके, नहीं तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन के थ्रू भी जा सकते हैं। हमने क्या बोला था कि कल एसबीआई के रिजल्ट्स आने वाले हैं, गुड रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड है ड्यू टू भूषण पावर का जो रिजोल्यूशन हुआ है। अभी जो यहाँ पे 382 की कल प्राइस थी उससे 420 के लेवल्स तक जाने की यहाँ पे उम्मीद है। और उसके पीछे हम लोग ने कुछ फंडामेंटल और टेक्निकल्स भी बताए थे। एक तो यहाँ पे ये बात थी कि यहाँ पे पीएसयू बैंक यहाँ पे रैली नहीं हुए थे जितने भी, उनमें से ये जो बैंक था ऐसा था जिसने अभी तक रैली नहीं दिखाई थी। तो यहाँ पे कुछ टेक्निकल्स के साथ कुछ फंडामेंटल चीज़ें थी। और आज अगर आप देखोगे तो 382 से यहाँ पे लगभग 404, 405 का यहाँ पे हाई बना है और अभी वॉल्यूम्स बहुत ही ज़्यादा एकदम स्ट्रॉन्ग है और बिल्कुल ब्रेकआउट जोन पे 400 के ऊपर। अब यहाँ से जो सीधे लेवल्स दिखेंगे अपने को 410 और 420 के लेवल दिखेंगे। और यहाँ पे जो गुड रिजल्ट्स आए हैं, गुड वॉल्यूम्स है और वहीं पे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल स्टॉक है और स्ट्रॉन्ग टेक्निकल के साथ हम लोग ने एकदम आपको बहुत ही सेफ और एकदम सेफ स्टॉक के अंदर हमको आपको बताया कि आप कैसे 5% कमा सकते हो। देखो हम लोग ने एसबीआई ही क्यों दिया, बाकी कभी रिजल्ट्स के बारे में या फिर बाकी किसी और छोटी मोटी कंपनियों के बारे में क्यों नहीं दिया। देखो एक बहुत ही सिंपल स्ट्रेटेजी पे हम लोग काम करते हैं। कल को आप मान लीजिए एसबीआई खरीदते या हम भी खरीदते, हम लोग ने खुद ने भी खरीदा है, ठीक है, और मान लीजिए रिजल्ट खराब होते, ठीक है, वो तीन सौ बयासी से अगर मान लो 360 आ जाता, ठीक है, तो हम लोग को कभी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। क्यों? क्योंकि SBI as a company बहुत अच्छी है, ठीक है, वो इतना बड़ा बैंक है, उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। भले हम लोग को शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत लॉस हो जाता, बट लॉन्ग टर्म के लिए वो हमारा को पता है कि वो लॉस रिकवर हो जाता। तो हम लोग हमेशा ऐसी कंपनियों में लगाते हैं कि जो 10-20% टूट भी जाए तो हमें कोई यहाँ पे ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं हो। फंडामेंटली गुड स्टॉक होने चाहिए और टेक्निकली भी वो स्ट्रांग होना चाहिए। तो इसी तरह के हम लोग शॉर्ट टिप्स वगैरह देते रहते। तो ये सारी चीज़ें हम लोग हमारे ट्विटर चैनल पे ज़्यादा करते हैं, टेलीग्राम पे भी अपडेट करते हैं, बट टेलीग्राम पे तो सारी स्टॉक मार्केट की न्यूज़ आती है, तो टेलीग्राम पे हम लोग इतना नहीं कर पाते हैं, नहीं पता पड़ेगा। तो आप हमें ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं और ये मेरा पर्सनल अकाउंट है जहाँ आप हमें फॉलो, मेरे पर्सनल अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें ज़रूर आप हमें ट्विटर पर और टेलीग्राम पर फॉलो कीजिएगा। बात करें एसबीआई के रिजल्ट्स की, तो बैंक ने काफ़ी अच्छे रिजल्ट पोस्ट पोस्ट किए, जिसके कारण इतनी शानदार रैली देखने को मिली है। अच्छा, अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो ये रिजल्ट्स है पिछली बार से 80% से बड़े हैं। अगर आप सीक्वेंशियली भी अगर आप देखते हो और मतलब वाई ओ वाई बेसिस पे और सीक्वेंशियल मतलब क्यू ऑन क्यू बेसिस पे 24% बढ़े हैं।
इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट पोस्ट ऑन किया है। और वहीं पे अगर आप देखोगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि अगर आप देखोगे सिक्स करीबन यहाँ पे छः परसेंट से बढ़े हैं और यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट सीक्वेंशियली यहाँ पे मतलब वाई वाई बेसिस पे थर्टीन परसेंट से बढ़ा है। वहीं पे अगर आप देखोगे पूरे साल के लिए जो नेट प्रॉफिट है बीस हज़ार चार सौ दस करोड़ का है, जो कि फोर्टी परसेंट से वाई ओ वाई बेसिस पे बढ़ा है। अच्छा, ये सारी जो चीज़ें थी ना, ये हम लोग यहाँ पे अभी स्टैंड अलोन पे बात कर रहे हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम में अंदर अगर आप बात करते हो, मतलब नेट इंटरेस्ट इनकम का मतलब होता है बैंक कितना इंटरेस्ट चार्ज करती है और कितना इंटरेस्ट पे करती है अपने लोन्स और डेप्ट वगैरह पे, तो लगभग उन्नीस प्रतिशत का यहाँ पे उसमें ग्रोथ देखने को मिली है। डोमेस्टिक एन आई एम मतलब जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन होता है, मान लीजिए मैं दस प्रतिशत यहाँ पे आप लोगों को एस बी आई लोन देती है और यहाँ पे उसको जब डेप्ट ले, लेती है या फिर एफ डी देती है तो चार प्रतिशत लोन पे करती है, तो जो डिफरेंस बचता है वो छः प्रतिशत का होता है, वो कहलाता है नेट इंटरेस्ट मार्जिन, जो कि यहाँ पे अगर आप देखोगे three point two six percent रहा है, जो कि जीरो पॉइंट यहाँ पे जीरो सेवन से इंक्रीज हुआ है, जो कि बहुत ही कम है, मतलब बहुत ही नॉर्मल है। नॉन इंटरेस्ट इनकम के अंदर अगर आप देखोगे तो 75 परसेंट से ग्रोथ देखने को मिली है और यहीं पे अगर आप देखोगे 0.92 परसेंट पे वाई ओ वाई बेसिस में ग्रोथ मिली है। नॉन इंटरेस्ट इनकम जितना कम हो उतना हमें पता पड़ता है कि जो बैंक के नेट प्रॉफिट है वो उतने ज़्यादा अच्छे, मतलब बैंक के मेन बिजनेस के साथ यहाँ पे अपना प्रॉफिट आ रहा है। उसी के बाद अगर आप बात करो टोटल डिपॉजिट यानी बैंक में डिपॉजिट्स कितनी है, तो वहीं पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे थर्टीन परसेंट से डिपॉजिट ग्रोथ होते हैं। वहीं पे कासा रेशो के अंदर जो ग्रोथ है वो ट्वेंटी सेवन परसेंट की, जो कि बहुत ही अच्छी बात है और ये सारी चीज़ें हैं। और वहीं पे अगर आप देखो कि सेविंग्स अकाउंट की जो डिपॉजिट है फोर्टीन परसेंट से हुई है। डोमेस्टिक क्रेडिट ग्रोथ जो रही है वो इस साल के लिए फाइव पॉइंट सिक्स सेवन रही है, जो कि इसमें भी रिटेल सबसे ज़्यादा लोन दिए थे, रिटेल एडवांसेस इन लोग ने ज़्यादा दिए, एस एम ई को यहाँ पे थोड़ा और कम और एग्री एडवांसेस वगैरह दिए। अच्छा, यहीं पे अगर आप देखोगे तो H D F C bank corporate को लोन ज़्यादा दे रहा है और ये लोग यहाँ पे रिटेल को दे रहे हैं। अच्छा, फिर कंपनी ने कुछ यहाँ पे बताया कि कॉर्पोरेट लो, जो लोन बुक वगैरह है, जो कॉर्पोरेट लोन बुक है वो छः छः परसेंट से बढ़ी है। होम लोन जो बुक बैंक की वो है वो ट्वेंटी थ्री परसेंट यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा अगर आप देखोगे वो यहाँ पे एडवांस का बनती है। अच्छा, नेट एनपीए रेशो अगर आप देखोगे वन पॉइंट फाइव परसेंट है, जो कि zero point seven three percent से पिछले साल से डाउन हुए। और ग्रॉस एनपीए रेशो अगर आप देखोगे फोर पॉइंट नाइन एट परसेंट है, जो one point one seven percent से बढ़े। प्रो, <coughs> प्रोविजन कवरेज रेशो अगर आप देखें तो एटी सेवन परसेंट का है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा, प्रोविजन कवरेज रेशो क्या होता है, सौ प्रति मेरे मान लीजिए सौ करोड़ का लोन एनपीए है, उसके अगेंस्ट में सौ करोड़ का एनपीए और दो थोड़ा बहुत है ना, मान लो आप दो सौ करोड़ के लोन थोड़े डाउटफुल है, तो उसके अगेंस्ट में मैंने कितना यहाँ पे प्रोविजन बना रखा है, मान लीजिए डेढ़ सौ रुपये का बना रखा है, तो यहाँ पे मैं डेढ़ सौ को जब दो सौ से डिवाइड करूँगा तो मेरा प्रोविजन कवरेज रेशो आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें होती है। स्लिपेजेस अगर आप देखोगे पूरे एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए तो यहाँ पे पिछली बार से कम हुए। स्लिपेजेस का मतलब होता है नए लो जो नए एनपीएस होते हैं। कॉस्ट टू इनकम रेशो अगर आप देखोगे तो थोड़ा मार्जिनली बढ़ा है, जिसका बहुत ही कम इंपैक्ट है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशो अगर आप देखोगे थर्टीन पॉइंट सेवन फोर रहा है। आर ओ ए बैंक का जो है बेसिकली यहाँ पे यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ज़ीरो पॉइंट फोर एट परसेंट है। और वहीं पे अगर आप देखोगे जो अल्टरनेट ट्रांजैक्शंस का ये शेयर है, ये तो ठीक है, कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है। अच्छा, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि यहाँ पे जो ग्रॉस एनपीए रेशो अगर आप देखोगे पिछले बार से कैसे रहे हैं, तो यहाँ पे रेशोज़ को हम देखते हैं जीएनपीए। अच्छा ओके, तो ये जीएनपीए का रेशो है Q four F I twenty one का। तो ये आप देखोगे तो बेसिकली पिछली बार से भी यहाँ पर जो है एनपीएस वो कम हुए हैं और इसी के साथ यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिला है और ये एक बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। और वहीं पे अगर आप देखो तो स्लिपेज रेशो जो है वो इस बार यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पिछली बार से कम हुए, मतलब नए एनपीएस बहुत कम हुए। बाकी सभी के अंदर ग्रोथ है। अच्छा, कासा रेशो के अंदर अगर आप देखोगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, वो उसके अंदर भी यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिली है। मतलब कंपनी ने ओवरऑल हैवी परफॉर्मेंस दी है और अच्छी खासी परफॉर्मेंस है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन अभी अगर आप देखोगे तो पिछली बार से कम हुआ है ओवरऑल <laughs> अगर आप देखते हो तो, क्योंकि क्यू थ्री के अंदर इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा बूम पे थी और क्यू फोर के अंदर थोड़ा कम बूम था। तो क्या हुआ ना कि अभी इंटरेस्ट की थोड़ी बहुत बैंकों ने ना जो रेट है उसको स्टेबलाइज किया है और ये सारी चीज़ें थी। कैपिटल एडिक्वेसी रेशो अगर आप देखोगे तो हर बार यहाँ पे पिछली बार 14.50 था, बट अभी यहाँ पे 13.74 हो गया, थोड़ा बहुत कम हुआ है। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस थी वो बहुत ही डिसेंट परफॉर्मेंस थी। अब हम लोग थोड़ी और चीज़ें जानते हैं, अगर आप यहाँ पे इसका बैंक को और डिटेल में जानना चाहते हो। अच्छा, सबसे पहले हम डिविडेंड की बात कर लेते हैं। अच्छा, तो यहाँ पे जो डिविडेंड है वो चार रुपये का अनाउंस किया गया है। इसके लिए जो रिकॉर्ड डेट है वो यहाँ पे फोर्थ जून है और इसका जो पेमेंट किया जाएगा वो करीबन यहाँ पे अठारह जून के लगभग किया जाएगा, ठीक है। और ये जो डिविडेंड अनाउंस किया है ना, ये मतलब मई 2017 के बाद सीधा अभी यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया है। अच्छा, ये आप परफॉर्मेंस देख सकते हो नेट इंटरेस्ट इनकम की पिछले साल से और बाकी फ्रेश स्लिपेजेस और वो सारी जो चीज़ें होती है उनको आप देख सकते हो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट को। फिर यहाँ पे fresh slippages, personal retail loans वगैरह आप देख सकते हैं। अभी मैं थोड़ा फास्ट फास्ट चलूँगा क्योंकि फटाफट ग्राफिकल चीज़ें तो आपको फटाफट बताता रहूँगा। नेट इंटरेस्ट इनकम के अंदर अगर आप ग्रोथ देखते हो तो ये कैसी जो ग्रोथ है ये आपके सामने, ठीक है। फिर वहीं पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ है। फिर वहीं पे अगर आप देखोगे जो रिकवरी फ्रॉम अगर accounts under advances under collection account, तो ये आप देख सकते हो, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये सारी रिकवरीज भी यहाँ पे बढ़ रही है। अच्छा, उसके अलावा जो अगर आप देखोगे क्रेडिट ग्रोथ जो है बैंक की पर्सनल क्रेडिट ग्रोथ वो बताइए और रिस्ट्रक्चरिंग वगैरह है। अच्छा, बैंक ने जो बताया कि यहाँ पे जो स्लिपेजेस जो स्लिपेजेस एंड रिस्ट्रक्चरिंग एप्लीकेशंस थी 46,000 करोड़ जो यहाँ पे इस बार रही है, वो पिछली बार जो इनकी गाइडेंस थी जो लगभग यहाँ पे पचास से साठ हज़ार करोड़ की थी उसके अंदर रही है। मतलब जो बैंक को एक्सपेक्ट था ना उससे कम यहाँ पे रही है और वो सारी चीज़ें। अच्छा, स्ट्रेस बुक को यहाँ पे कंपनी ने बताया कि यहाँ पे ओवरऑल जो नेट एनपीए है वो छत्तीस हज़ार करोड़ के हैं और यहाँ पे जो प्रोविजन कवरेज रेशो भी स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, डिजिटल कस्टमर ऑनबोर्डिंग यहाँ पे 46% रिटेल कस्टमर को इस बार यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रिटेल अकाउंट्स और लाइबिलिटी साइड में 58% यहाँ पे डिजिटल चैनल्स के थ्रू आए हैं। और ये बाकी सारे आप वो देख सकते हो करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट्स वो कैसे कैसे काम कर रहे हैं, नंबर ऑफ यहाँ पे जो करंट अकाउंट्स वगैरह कितने हैं और यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं आप वो देख सकते हो। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे बैलेंस शीट में तो ओवरऑल बैलेंस शीट के अंदर भी यहाँ पे जो इंप्रूवमेंट देखने को मिला ही है जो आप यहाँ पे देख सकते हो। अच्छा, होम लोन और ये सब जो आप देखोगे ना, ये जो चार्ट है ना मार्च 21 का आप देखो सभी जगह मार्च 21 के अंदर ये मंथ ऑन मंथ है ना ग्रोथ है, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे मंथ वाइज यहाँ पे वाई ओ वाई ग्रोथ है, मतलब मार्च 21 से मार्च 20 को सेलेक्ट वो किया गया है। तो ये सारी चीज़ें। क्रेडिट ग्रोथ आप देखोगे तो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे कैसी कैसी जो लोन बुक है उसमें से 40 परसेंट अगर आप थर्टी सेवन परसेंट यहाँ पे इनके कॉर्पोरेट है, बाकी यहाँ पे पर्सनल में अगर आप देखोगे वो फोर्टी परसेंट है, एग्री के अंदर और एस के अंदर लगभग दस दस प्रतिशत के लोन्स है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, फिर यहाँ पे जो बैंक की जो असेट्स है, असेट क्वालिटी है, उसकी रेटिंग क्या क्या है। ओवरऑल जो बैंक की अगर आप रेट, रेटिंग देखोगे तो बेसिकली थर्टीन परसेंट ऐसे हैं जो यहाँ पे रेटेड और बिलो है, बीबी या फिर जिनकी कोई रेटिंग नहीं है, और यहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट ऐसे हैं जिनकी ट्रिपल ए की रेटिंग है। अच्छा, रेटिंग जिनकी जितनी ज़्यादा होती है ना उनका यहाँ पे एनपीए के चांसेस कम होते हैं। और किन किन सेक्टर में कितना कितना लोन दे रखा है ये यहाँ पे उसका चिट्टा बिट्टा है। इसमें से अगर आप ये देखोगे तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वाला कौन सा है, ये वाला एक एविएशन एयरपोर्ट, ठीक है, टूरिज्म और होटल वाला है। बाकी अगर आप देखोगे टेक्सटाइल बिजनेस तो चल रहा है, पेट्रोलियम और इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा कॉमर्शियल रियल एस्टेट में प्रॉब्लम होता रहता है कभी कभी, इनमें एनपीएस ज़्यादा होते हैं। फिर थोड़ा बहुत यहाँ पे अगर आप देखोगे रोड्स एंड पोर्ट्स और अगर आप देखोगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है। बट यहाँ पे बाकी जो बिजनेस है जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है वो यहाँ पे अभी यही है, टूरिज्म, एयरपोर्ट, एविएशन और यहाँ पे कॉमर्शियल रियल एस्टेट। बाकी यहाँ पे सभी जो बिजनेस है वो ओवरऑल यहाँ पे रिकवर कर रहे हैं। थोड़ा बहुत हमें आने वाले टाइम में वापस सेकेंड वेव के कारण रिटेल के अंदर यहाँ पे देखने को मिल सकता है एनपीए। तो ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, बाकी ये अगर आप देखोगे तो ओवरऑल ये अकाउंट्स कासा डिपॉजिट है, तो यहाँ पे कासा डिपॉजिट्स के अंदर जो ग्रोथ देखने को मिली आप सभी को मैंने बता दिया है। और ये जो आप स्लिपेजेस है ये कैसे कैसे हुए हैं, स्लिपेजेस का मतलब होता है नए लोन। तो यहाँ पे जो इस बार टोटल यहाँ पे जो स्लिपेजेस और रीस्ट्रक्चरिंग, अच्छा बैंक ने यहाँ पे जो रीस्ट्रक्चरिंग करी थी लगभग उनको सत्रह हज़ार की एप्लीकेशन मिली थी और रीस्ट्रक्चरिंग का अमाउंट है इस बार सत्रह हज़ार आठ सौ बावन करोड़, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और ये नेट इंटरेस्ट मार्जिन है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, और कंपनी का यील्ड ऑन इन्वेस्टमेंट है जो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसी के अलावा अगर आप देखोगे यील्ड ऑन एडवांसेस, जो मतलब कंपनी जो यहाँ पे एवरेज जो लोन रेट है ना वो आप यहाँ पे देखो 7.97 परसेंट का यहाँ पे बैंक इंटरेस्ट कमाती है लोन देके, ठीक है। और कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट कितना है 4.2 परसेंट। आप देखोगे ना तो एसबीआई का एफडी का जो रेट है वो सबसे कम होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी ओवरऑल ये फीस इनकम और वो सारी जो है जो अदर नॉन इंटरेस्ट इनकम होती है जिसमें बैंक ब्रोकरेज हाउसेज वगैरह से जो तरह तरह की फीस चार्ज करता है उसका चिट्टा बिट्टा है ये, ठीक है। वहीं पे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस वगैरह के बारे में हमने बात कर ही लिए। क्रेडिट कॉस्ट यहाँ पे 1.12 परसेंट है, ठीक है। और बाकी आर ओ ई आप देखोगे तो बैंक का जो आर ओ ई है वो कैसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा था, बट यहाँ पे आप देखोगे तो पिछले चार साल पाँच साल का जो आर ओ ई अगर आप देखोगे तो वो उनको लगभग यहाँ पे आर ओ ई और आर ओ ए के अंदर यहाँ पे ब्रेक करता हुआ आया है। तो एक यहाँ पे ब्रेक थ्रू परफॉर्मेंस है, पिछले तीन चार सालों में ऐसी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिली थी। बाकी फाइनेंशियल सेट ग्लैंस है, ये वापस बार बार वही चीज़ें हैं जो हम लोग देख चुके हैं। और ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है क्यू ऑन क्यू और वाई ओ वाई बेसिस पे कंपनी की अच्छी रही है, ठीक है। मैं ज़्यादा इसमें और डिटेल में भी आपको बताऊंगा तो आप खुद ही बोर हो जाएंगे कि क्या-क्या बताया जा रहा है, ठीक है। ओवरऑल आपको मैंने परफॉर्मेंस बताई दी है, टोटल एक्सपेंसेस वगैरह और ये सारी चीज़ें। अच्छा, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि मैं प्रोविजंस के अंदर आपको थोड़ा और बता देता हूँ तो आपको ये पता पड़ जाएगा जो कि इंपॉर्टेंट होता है थोड़ा। आ, अच्छा हाँ, ये देखो जो लोग बाग पूछना चाहे थे ना जे एस डब्ल्यू के कारण क्या फ़ायदा हुआ है, वो भूषण स्टील पावर और जो उनको सब ले गया कर गया, तो ये कैसा हुआ है ये देखो आप, ये वाला फिगर देखो, टोटल रिडक्शंस जो हुए हैं ना, अगर आप देखोगे 12,904 करोड़ के है ना एनपीए कम हो गए हैं, ठीक है। इस बार अगर आप देखोगे Q4 के अंदर, उसमें से रिकवरी कितनी और अपग्रेडेशन कितने 4,300 करोड़ की है। और नए जो लो इस बार है ना ग्रॉस एडिशन हुए हैं वो वहीं पे अगर आप देखोगे 22,000 करोड़ के हुए हैं। और यहाँ पे जो फ्रेश स्लिपेजेस है वो यहाँ पे 21,934 करोड़ के है। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल ये हम लोग फिगर बताने वाले थे। अगर आप देखोगे तो पिछली बार से यहाँ पे जो एनपीए, ग्रॉस एनपीए है वो यहाँ पे कम वो हो गया है, ठीक है, वो बढ़ गया है। अगर आप देखोगे पिछले क्वार्टर से तो ये ऐसे इसका पूरा मूवमेंट है, है ना। तो ये सारी चीज़ें, और वहीं पे अगर आप ये नेट एनपीए और इन सब का मूवमेंट देखोगे तो ये आपको पता पड़ जाएगा। बाकी मैंने आपको सारी चीज़ें ऑलरेडी बताई थी। और ये एसेट क्वालिटी वगैरह है। नेट एनपीए के बारे में तो हम लोग ऑलरेडी पहले डिस्कस भी कर चुके हैं। डिजिटल जर्नी है बैंक की बहुत ही स्ट्रॉन्ग है हर ये जो है ना योनो वाला, एक यहाँ पे रिपोर्ट थी जिसने बोला है कि एसबीआई की जो योनो ऐप है उसका अगर हम स्टैंड अलोन बेसिस पे अगर वैल्यूएशन देखें तो वन बिलियन डॉलर का है। तो अगर ये कभी भी आने वाले टाइम में इसको यहाँ पे लिस्ट किया जाता है एसबीआई योनो को, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वैल्यू क्रिएशन देखने को मिलेगा अपने को। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये इनके शायद हाँ ये किसी और का एनालिसिस नहीं बल्कि जो इनके पुराने चेयरमैन थे ना उनका ही था, ठीक है। तो ये उन्होंने बोला था कि सॉरी वन बिलियन डॉलर नहीं बल्कि फोर्टी बिलियन डॉलर्स बताया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये रजनीश कुमार जो इनके चेयरमैन थे पिछली बार, आ, उनका यहाँ पे एनालिसिस था। तो योनो जो है ना बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है, वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा आने वाले टाइम में उसकी जो डिजिटल स्पेंडिंग और डिजिटल रीच है ना वो किसी भी जगह से ज़्यादा है। इंडिया में इतनी ज़्यादा रीच किसी कंपनी की है ही नहीं। एसबीआई मतलब आप देखोगे ना गांव-गांव में है, ठीक है, मतलब पेट्रोल पंप वगैरह की रीच नहीं होगी बट एसबीआई की रीच ज़रूर होगी। तो ये सारी चीज़ें मतलब है ना एसबीआई इसलिए बहुत बड़ा बैंक है और इसलिए we are very super bullish. और एसबीआई ऐसा बैंक है ना जो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो गवर्नमेंट के साथ भी चलता है, गवर्नमेंट की स्कीम्स में भी पार्टिसिपेट करता है और उसके साथ साथ यहाँ पे खुद की जो अगर उसकी परफॉर्मेंस देखोगे ना तो बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस है। आप देखो उसकी एसबीआई कार्ड जो उसकी सब्सिडरी वो हमारा सुपर बुलिश स्टॉक है। हम लोग उस पर है ना लगभग पाँच सौ छः सौ रुपये से जो उसका मीडियम था, जब है ना पिछली बार पेंडेमिक में आया था छः सौ रुपये, छः सौ, साढ़े छः सौ रुपये आया था, तब से हम एसबीआई कार्ड पर बुलिश और अभी तो लगभग है ना एक हज़ार पचास के लगभग चला गया। आप उसका वीडियो देख सकते हो। एसबीआई कार्ड का जो हम लोग ने एनालिसिस किया है वो भी बहुत ही शानदार है और उस पर भी हम लोग बहुत बुलिश है, वो तो बहुत ही शानदार कंपनी है, ठीक है। अगर आप एनपीए रेशो वगैरह ये आपको देखना था तो ये सारी चीज़ें थी। ओवरऑल यहाँ पे जो अगर आप देखते हो तो अच्छा टोटल इक्विटी बैंक की कितनी है तो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो टोटल नेटवर्थ है बैंक की अभी अगर आप देखोगे तो करीबन दो लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ के लगभग है, ठीक है। तो इसको अपन मार्केट कैप से डिवाइड करेंगे तो हमें यहाँ पे आ जाएगा बेसिकली अपना प्राइस टू बुक रेशो। और पी वगैरह आपको देखना है तो ईपीएस भी अपन देख लेते हैं, जो ईपीएस है इस बार के लिए, तो वो मैं आपको बता देता हूँ, फिर अपन वैल्यूएशन पे चलते हैं। चलो यहाँ पे पी रेशो की अगर हम बात करें ना तो ये बहुत ही कम पी पे ट्रेड होने वाला स्टॉक है, पंद्रह के पी पे ट्रेड हो रहा है, ठीक है। चार सौ का अगर आप यहाँ पे इस बार भाव चल रहा है और पच्चीस के ईपीएस से डिवाइड करते हो तो पंद्रह का पी आता है। Price to book ratio one point three आता है जो कि बहुत ही कम है। अगर अपन इसको पीयर से कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पीयर्स के अंदर जैसे कि सबसे जो बड़े बैंक्स हैं अपने, उसके भी अगर आप इसको कंपेयर करो तो मैं तो इनको है ना यहाँ पे इनसे तो कंपेयर कर नहीं सकता, मैं सीधा इसको एच डी एफ सी या फिर कोटक से ही कंपेयर कर सकता हूँ, क्योंकि ये देखो मैं एक चीज़ बोलता हूँ आपको, ये जो बैंक है ना इसकी वैल्यूएशन जो है ये इसकी वैल्यूएशन से एक पीएसयू बैंक जैसी है, बट इसकी जो परफॉर्मेंस है एक प्राइवेट बैंक जैसी है। आप सिंपली देख लो, यहाँ पे जो अपना एचडीएफसी बैंक है, एचडीएफसी बैंक का चौबीस का पी चल रहा है, प्राइस टू बुक रेशो अगर आप देखोगे तो उसका 4.48 का चल रहा है। ये 15 के पी पे ट्रेड हो रहा है। कोटक महिंद्रा का यहाँ पे जो पी है वो चौंतीस रुपये का है, आईसीआई बैंक का भी चौबीस रुपये का है, और कोई भी इतने कम वैल्यूएशन पे ट्रेड नहीं हो रहा है। बट इनकी जो परफॉर्मेंस है ना, यहाँ पे एसबीआई एक ऐसा बैंक है ना जो प्राइवेट के जैसे काम करता है, और अगर आप उसकी परफॉर्मेंस देखते हो तो, बट यहाँ पे उसकी वैल्यूएशन यहाँ पे अभी भी एसबीआई की है ना आप पीएसयू जैसी है। तो ओवरऑल ये बहुत ही अंडर वैल्यूड स्टॉक कह सकते हो आपको, और आने वाले टाइम में एक बहुत ही नेक्स्ट लेवल ग्रोथ दिखा सकता है। हम अभी थोड़ा बहुत टेक्निकल एनालिसिस में आपको बताएंगे कि इसमें क्या क्या ग्रोथ पोटेंशियल्स है, और सॉरी टेक्निकल एनालिसिस में हम ये भी आपको बताएंगे कि यहाँ पे क्या क्या आके वॉल्यूम्स देखने को मिल सकते हैं और अभी क्या पैटर्न बन रहा है। अच्छा, शेयर होल्डिंग पैटर्न में क्या चेंजेस है, देखो शेयर होल्डिंग पैटर्न में बहुत ही सिंपल चेंजेस है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एफआईआई का स्टेक बढ़ाया गया है, सॉरी ये तो अपना एचडीएफसी का स्टेक आ गया है। अच्छा, यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर आप देखोगे तो एफआईआई का स्टेक बढ़ा है और डीआईआई का स्टेक कम हुआ है, जो कि हर बार होता है। एफआईआई डीआईआई हमेशा उल्टा चलते हैं। और दूसरी चीज़ मैं आपको हमेशा बोलता आया हूँ कि कभी भी एक बड़े आदमी का, बड़े ट्रेडर इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग का यहाँ पे ट्रेडिंग पैटर्न ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो तो करोड़ों के पोर्टफोलियो के साथ काम करते हैं और अपन करते हैं एक लाख रुपए के साथ भी नहीं करते, ठीक है। उनका नुकसान और अपने नुकसान में बहुत रात दिन का अंतर होता है। तो ये सारी चीज़ें। अब हम आ जाते हैं एक बार टेक्निकल एनालिसिस जान लेते हैं क्या क्या वॉल्यूम और पैटर्न बन रहे हैं एसबीआई के अंदर, और जान लेते हैं और आपको हमारी राय भी बता देते हैं। चलिए, तो टेक्निकल की अगर आप बात करोगे ना तो अभी ये जो स्टॉक है ये आप देखोगे तो तीन चार महीने का जो ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है ना, ये मार्च के महीने में जो हाई बनाया था इन लोग ने, वो आज वापस हाई यहाँ पे बना चुका है, ठीक है। और ये जो लगातार ये जो आप देखोगे तो ये आपको यहाँ पे एक अच्छा खासा सीधा जो ब्रेकआउट पैटर्न है वो यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। उसी के अलावा यहाँ पे जो वॉल्यूम्स है वो आज के दिन बहुत ही ज़्यादा थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो रही है और अभी यहाँ पे एक थोड़ा रेजिस्टेंस है, 400 के जो लेवल है ना इस पे यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है। आज भी अगर आप देखोगे तो रिजल्ट के बाद भी तो यहाँ पे ये है ना बहुत ज़्यादा अप मूवमेंट नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा था, ठीक है। तो ये एक महीने का चार्ट है, उसमें लगातार आप यहाँ पे देखोगे तो धीरे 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 बढ़ता जा रहा है और वापस अब ये बढ़ रहा है थोड़ा बहुत। अब यहाँ पे कंसोलिडेट होगा 400 से 410 के बीच में और फिर जाएगा 420 तक, जो कि एक बहुत बड़ा मेजर रेजिस्टेंस है। छः चार सौ तीस का इसका यहाँ पे लास्ट सिक्स मंथ का हाई है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, वो तो बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है ही। तो यहाँ से अभी क्या करना चाहिए, देखो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स को मेरे हिसाब से यहाँ पे ज़्यादा घुसना नहीं चाहिए। ये जो 400 वाला लेवल है थोड़ा यहाँ पे डिप्लोमेटिक है, यहाँ से अभी ये किधर जाएगा ये थोड़ा अभी है ना इस पे इंपैक्ट हमको थोड़ा एक दो दिन में पता पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर 410 लेवल तक जाता है तो फिर आप यहाँ पे थोड़ा बहुत बैट करना चार सौ बीस रुपये चार सौ तीस रुपये तक के लेवल के लिए। बाकी जिनकी अभी करंट पोजिशन होल्ड है वो यहाँ पे स्टॉक को यहाँ पे होल्ड करें 410 लेवल के लिए, 410 से 420 के लिए, जो कि हम लोग ने ट्विटर पे भी बताया था। और साथ ही में यहाँ पे जो लॉन्ग टर्म शेयर होल्डर्स है, मैं आपको बता दूँ ये बहुत ही शानदार स्टॉक है, बिल्कुल होल्ड करके रखो। पाँच सौ रुपये तक के आपको टारगेट आराम से मिलेंगे, 500 से 600 रुपये तक के टारगेट यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे इसके अंदर, एसबीआई के अंदर। और ये सारी चीज़ें हो रही है। और ब्रेकआउट जो है, अगर आज आप देखोगे तो लास्ट जो ये एक दिन का चार्ट है जो आप देखोगे तो ये जैसे ही रिजल्ट पोस्ट हुए ना उसके बाद आप यहाँ पे देखो ये कितना ज़्यादा एकदम से यहाँ पे है ना ये जो मूवमेंट आया है ना ये बहुत ही तेज़ी का है। और यहाँ पे 400 के बाद अब यहाँ पे कल टिकता है, आज भी 400 के ऊपर बंद हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी स्टॉक बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही शानदार है। शायद ये वीडियो हम लोग ने काफ़ी चीज़ें बताई है और फंडामेंटली हम लोग ने जो इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में थोड़ी कम चीज़ें कवर करी थी, और क्योंकि बहुत से हमें लोगों ने बोला था कि आप वीडियो थोड़ा छोटा वगैरह बनाइए, तो हम लोग ने इसको यहाँ पे थोड़ा छोटा किया है फंडामेंटली। बाकी हम और भी चीज़ें बता सकते थे बट वो ओवरऑल यहाँ पे अपने को मैटर नहीं करती है। और आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। किसी भी तरह की स्टॉक क्वेरी तो हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। टेलीग्राम ट्विटर पर हमें जरूर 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 से फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करें सभी तरह के स्टॉक टिप्स और स्टॉक एनालिसिस के लिए, ताकि हम आपको बहुत सारी टिप्स दे पाएँ। जैसे आज हम लोग ने एसबीआई दिया था, एसबीआई कार्ड दिया था, प्रिंस पाइप दिया था, एशियन पेंट्स दिया था और सुबेक्स वगैरह है, ये सारी जो चीज़ें हैं ये सब हम लोग देते रहते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अच्छा खासा गेन हो जाएगा और मज़ा आएगा आपको। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।